Good morning friends. तो Prelims Booster हम अपना स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक देखते हैं जो कि है लिंगायत्स। तो कर्नाटका की पॉलिटिक्स में एक इशू आ गया है अब न्यू, जिसमें लिंगायत्स का एक सब सेक्शन है, वो कह रहे हैं कि उनको जो है 15% रिजर्वेशन चाहिए गवर्नमेंट जॉब्स में और एजुकेशन में under the OBC quota category. ठीक है, तो लिंगायत्स कौन होते हैं? ये 17% ऑफ कर्नाटका की पॉपुलेशन है लिंगायत्स, और ये एक हिंदुइज्म के अंदर ही, हिंदुइज्म रिलीजन के अंदर ही ये एक सब कास्ट है जिनको हम वीरशैवा लिंगायत्स कहते हैं। वीरशैवा क्यों कहते हैं? क्योंकि ये शैवाइट्स हैं, लॉर्ड शिवा को ये जो है वर्शिप करते हैं। और ये हमारे जो भगवान बसवना है, जो हमारे सेंट थे, जिनको हम भगवान बसावना भी कहते हैं, ये ट्वेल्थ सेंचुरी फिलोसफर थे, उनके जो है ये फॉलोअर्स हैं। और ये जो सेंट बसावना थे, इन्होंने कहा था कि जो कास्ट सिस्टम है it is not good, और इसलिए ये सोसाइटी में कास्ट सिस्टम और जो ट्रेडिशनल जो वैदिक हमारा एक तरह से जो ऑर्थोडॉक्स जो वैदिक सिस्टम में जो चीज़ें थी उसके अगेंस्ट इन्होंने फाइट किया था। ठीक है, तो ये अब दो तरह के हैं लिंगायत्स, दो तरह के लिंगायत्स होते हैं। एक तो जो हमारे बसावना जी हैं उनकी जो है उनको फॉलो करते हैं, और जो वीर शैवास जो है उसमें ही मतलब जो लिंगायत्स में ही कुछ ऐसे भी जो हैं लिंगायत जो कि हिंदू प्रैक्टिसेस को, जो ट्रेडिशनल हिंदू प्रैक्टिसेस हैं उसको भी फॉलो करते हैं। ठीक है, तो मतलब बसावना और जो ट्रेडिशनल हिंदू प्रैक्टिसेस हैं उन दोनों को फॉलो करने वाले जो है वो कंबाइन है लिंगायत्स। ठीक है, तो अब इसके अंदर लिंगायत्स के अंदर भी बहुत सारे सब सेक्ट्स हैं। ठीक है, उनमें से जो सब सेक्ट है पंचमसली लिंगायत्स, ये बेसिकली एग्रीकल्चरिस्ट्स हैं, यही लोग डिमांड कर रहे हैं, और ये सबसे ज़्यादा ऑलमोस्ट 70% ऑफ लिंगायत्स जो है वो यही हैं, ये पंचामल पंचमसली लिंगायत्स ही हैं, यही लोग डिमांड कर रहे हैं कि उनको जो है 15% जो रिजर्वेशन है वो चाहिए। ठीक है, तो डिमांड क्या है उनकी? वो कह रहे हैं कि हम जो है एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट हैं, हम सोशली, इकोनॉमिकली और एजुकेशनली बैकवर्ड हैं, तो इसलिए हमको जो है वो जो है रिजर्वेशन चाहिए। ठीक है, अब थोड़ा सा और देख लेते हैं लिंगायत्स के बारे में। जो लिंगायत होते हैं वो कौन होते हैं? जो कि पर्सनल लिंगा को वेयर करते हैं। ठीक है, ये स्ट्रिक्टली मोनोथीस्ट्स होते हैं। अभी हमने लास्ट मंथ भी पढ़ा था इनके बारे में, I think जनवरी के फर्स्ट वीक में ही मैंने जो आपको Prelims Booster में इसके बारे में पढ़ाया था। तो लिंगायत जो है मोनोथीस्ट कौन होते हैं? जो एक ही जो है गॉड को वर्शिप करते हैं, और ये वर्शिप किसको करते हैं? सिर्फ लॉर्ड शिवा को। ठीक है, हिंदू हिंदुइज्म के अंदर ही है ये, वीरशैवा लिंगायत्स कहते हैं इनको, और इनको ये शिव शैवाइट्स होते हैं क्योंकि ये शिवा को वर्शिप करते हैं, इसलिए इनको हम शैवाइट्स कहते हैं। ठीक है, ट्वेल्थ सेंचुरी जो सेंट फिलोसफर थे बसावना, उनके जो ये फॉलोअर हैं, और जिन्होंने जो रिचुअलिस्टिक वर्शिप थी, जो मतलब रिचुअल्स फॉलो करने वाला जो जो वेदा के अंदर जो वेद वेदों में जो एक तरह से जो रिचुअल्स थे, जो मतलब वर्शिप करने के लिए जो वो सोचते, जो वेदों में कहा गया था कि जो जो रिचुअल्स फॉलो करने चाहिए, उसके अगेंस्ट इन्होंने एक तरह से अपना पूरा फिलोसफी दी थी और इन्होंने जो है इन इन्हीं के जो फॉलोअर्स हैं वो अब लिंगायत्स बन चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है वो है नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन। तो रशिया से एक पाइपलाइन है जो कि जर्मनी तक आ रही है, वो गैस सप्लाई करती है। तो वो नॉर्ड स्ट्रीम फर्स्ट जो है उसके बाद अब ये नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन ये कंस्ट्रक्शन हो रही है इसकी, ठीक है। लेकिन हो क्या रहा है कि जर्मनी को यूएस ने कहा है कि आप ये पाइपलाइन जो है वो मत बनवाओ, क्योंकि हम नहीं चाहते कि रशिया से आपको जो है जो है गैस सप्लाई आए, ठीक है। अब वो क्यों नहीं चाहता यूएस? तक because Germany जो है वो फिर डिपेंडेंट हो जाएगा रशिया के ऊपर, ठीक है। अभी ऑलरेडी ही नॉर्ड स्ट्रीम जो पाइपलाइन है उससे वो जर्मनी जो है वो डिपेंडेंट है। ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट जो ईयू की जो गैस की जो उनकी नीड्स है वो रशिया से ही पूरी होती है। तो यूएस is thinking कि जो है जर्मनी की जो इस पाइपलाइन से और ज़्यादा जो है वो डिपेंडेंसी रशिया के ऊपर बढ़ जाएगी, ठीक है। तो इसको बना कौन रहा है? गैसप्रॉम। गैसप्रॉम रशिया की बहुत बड़ी कंपनी है जो एनर्जी की कंपनी है एक तरह से। और उन्होंने जो कहा है कि अभी दिसंबर टू थाउजेंड नाइनटीन में क्या हुआ था कि यूएस के सैंक्शंस लग गए थे उनके ऊपर, ठीक है। तो उन्होंने जो कंस्ट्रक्शन थी नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन की वो बंद कर दी थी। तो अभी रशियन एनर्जी जो गैसप्रॉम है इन्होंने कहा है कि अब उन्होंने वो दोबारा शुरू कर दिया डिस्पाइट यूएस सैंक्शंस, ठीक है। तो ये नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन जो है वो डैनिश वाटर्स और में से जा रही है, डैनिश टेरिटरी में से जा रही है और जर्मनी में ये गैस पहुंचाने का इसका प्रोजेक्ट है, ठीक है। दो हज़ार पंद्रह में गैसप्रॉम और five other European energy firms ने डिसाइड किया था कि नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन बनेगी। इलेवन बिलियन डॉलर का खर्चा आया है उसके अंदर। बारह सौ किलोमीटर की पाइपलाइन आई है जो रशिया से लेके जर्मनी तक आ रही है और ये रशिया में उस्ट-लुगा, वहाँ से चल के ग्रिफ्सवाल्ड जो है जर्मनी में, वहाँ तक ये बनेगी और 55 billion cubic metres of gas per year ये सप्लाई करेगी रशिया से जर्मनी को, ठीक है। अब इसके अंदर जो है वो ऑलरेडी जो है वो बहुत जो है ट्वेल्व हंड्रेड किलोमीटर से जो है जो है ऑलमोस्ट वन थाउजेंड फिफ्टी किलोमीटर की पाइपलाइन ऑलरेडी बन चुकी है और सिर्फ वन फिफ्टी किलोमीटर की जो पाइपलाइन है वो सिर्फ रह गई है बननी, ठीक है। तो अब इसकी भी रिजम्पशन हो गई है बन, बनने की, तो ये अब दोबारा जो है इस पर जो है कंस्ट्रक्शन शुरू हो चुकी है, ठीक है। तो नॉर्ड स्ट्रीम जो वन है वो आई थिंक दो हज़ार ग्यारह बारह के आसपास जो है वो ऑलरेडी बन चुकी थी। उसके बाद अब ये जो है नॉर्ड स्ट्रीम टू बनने जा, बनने जा रही है और ये टुगेदर इन दोनों ये दोनों मिला के 110 billion cubic metres of gas जो है वो जर्मनी को पर ईयर सप्लाई करेंगे, ठीक है। अब इसमें कंट्रोवर्सी क्या हुई है कि यूएस कह रहा है कि एनर्जी यूरोप की जो है एनर्जी डिपेंडेंसी रशिया के ऊपर बढ़ जाएगी नेचुरल गैस के लिए। उससे क्या होगा कि प्रेसिडेंट जो व्लादिमीर पुतिन है उनकी जो पोजीशन है वो स्ट्रांग हो जाएगी, क्योंकि वो एक तरह से इकोनॉमिकली जो है वो पावरफुल हो जाएंगे और वो यूरोप पे उनका इन्फ्लुएंस बढ़ जाएगा, क्योंकि यूरोप की एनर्जी डिपेंडेंसी हो जाएगी रशिया के ऊपर, तो वो सही नहीं है फॉर नेटो कंट्रीज़, ठीक है।
जैसे मैंने आपको बताया कि EU countries already rely on Russia for 40% of their gas, gas needs, और जो EU है वो रशिया के ऊपर 40% जो है वो डिपेंडेंट है फॉर इट्स गैस नीड्स। तो जो है अब इसमें यूक्रेन का भी एक एंगल है, ठीक है। यूक्रेन भी इस, इस पाइपलाइन से जो है वो एक तरह से उसको भी इशू हो रहा है, क्योंकि अभी क्या है कि रशिया से जो एक पाइपलाइन जो है जर्मनी तक आती है, उस वो गुजरती कहाँ से है, यूक्रेन से, ठीक है। लेकिन जो ये नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन है वो बाईपास कर देगी यूक्रेन को और डायरेक्टली जो है वो डेनिश टेरिटरी के थ्रू जो है वो जर्मनी को नेचुरल गैस पहुंचाएगी, ठीक है। तो अभी क्या होता है कि यूक्रेन को लग रहा है कि अगर ये पाइपलाइन बन गई तो जो हमारे यहाँ से पाइपलाइन जा रही है रशिया के लिए, रशिया और जो जर्मनी के बीच के लिए, तो जो हमारी टेरिटरी में से जा रही है उसके लिए जो हमको ट्रांजिट फीस मिलती है रशिया और जर्मनी से गैस सप्लाई करने के लिए, आपको पता है ना कि जैसे रशिया है, ठीक है, ये रशिया है, बीच में यूक्रेन है और यहाँ पर है जर्मनी, ठीक है। तो इधर से अगर कोई पाइपलाइन जा रही है जो Russian I mean Ukrainian territory के बीच में से और जर्मनी के में जा रही है जो है पाइपलाइन, तो अगर इसमें जो इसके जब गैस सप्लाई करने के लिए रशिया से जो लेके जर्मनी तक के इनको पैसे देने पड़ेंगे, वो अपनी टेरिटरी क्यों यूज़ करने देंगे नहीं तो, ठीक है। अब यूक्रेन को यही डर लग रहा है कि अगर इसको बाईपास करके एक पाइपलाइन बन गई है तो यूक्रेन की जो में जो एग्जिस्टिंग पाइपलाइन है जो रशिया से जर्मनी को कनेक्ट कर रही है उसकी तो रेलेवेंस ही ख़त्म हो जाएगी और आने वाले टाइम में रशिया कहेगा we don't need this pipeline anymore, और जो ट्रांजिट फी मिलती है वो मिलनी बंद हो जाएगी। तो इसलिए यूक्रेन जो है वो भी नहीं चाहता कि ये पाइपलाइन कंप्लीट हो, ठीक है। अब अमेरिका ने 2019 में दिसंबर 2019 में यूएस सैंक्शंस लगाए थे और जो है ये जो है पाइपलाइन का प्रोजेक्ट जो है वो कम हो गया था, बंद हो गया था। लेकिन जर्मनी ने जो है वो कहा है कि नहीं, we will go ahead with this Nord Stream 2 project, और चाहे कितना भी हमारे को अपोजिशन हो लेकिन हम इसके इसको जो है हम वो कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अब क्या है कि इकोनॉमिस्ट मैगजीन है, यूके बेस्ड मैगजीन है ये, आपको पता ही होगा। तो इन्होंने कहा है कि जो वॉशिंगटन है, मतलब यूएस जो है वो जो है अगर कब एक्शन ले सकता है जब यूक्रेन में जो पाइपलाइन अभी एग्जिस्ट करती है अगर रशिया उसको बंद कर दे उसका यूज़ करना, तो यूएस इस प्रिटेक्स्ट पे यू रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा सकता है कि जो यूक्रेन के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था पाइपलाइन से जर्मनी तक गैस भेजने का, उसको रशिया ने वायलेट किया है, इसीलिए हम जो है अब रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाते हैं, ठीक है। तो ये एक तरह से वे फॉरवर्ड बता रहे हैं कि इकोनॉमिस्ट मैगजीन ने बताया कि इस बहाने को यूज़ करके इन द फ्यूचर यूएस जो है वो रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा सकता है, ठीक है।
अब नेक्स्ट टॉपिक हम देखते हैं जो कि है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स ऑफ क्यूबा। तो क्यूबा आपको पता है कि कम्युनिस्ट कंट्री है, तो उन्होंने एक तरह से अथॉरिटेरियन कम्युनिस्ट रिजीम है वो, तो उन्होंने एक तरह से बहुत सरप्राइजिंगली प्राइवेट कंपनीज़ को, प्राइवेट बिजनेसेस को ऑपरेट करने की इजाज़त दे दी है। वो अपनी इकोनॉमी को ओपन करने के लिए तैयार हो गए हैं, ठीक है। पहले जो है वो एक तरह से क्लोज्ड इकोनॉमी थी, वहाँ पर सारा बिजनेस जो है वो वहाँ की गवर्नमेंट चलाती थी। बहुत ही कम लेवल पर, बहुत ही छोटे लेवल पर वहाँ पर प्राइवेट बिजनेसेस अलाउड थे, जैसे कि बेसिकली टूरिस्ट टूरिज़्म के लिए, टूरिज़्म के लिए भी छोटे मोटे आप जैसे और मेरे जैसे छोटे मोटे बिजनेस ही चल सकते थे टूरिज़्म के लिए, लेकिन बड़े बिजनेसेस वहाँ पर इंडस्ट्रीज़ अलाउड नहीं थी, प्राइवेट कंपनीज़ को ऑपरेट करना अलाउड नहीं था, वहाँ पर सारी गवर्नमेंट ऑफ क्यूबा ही जो है वो देखती थी, ठीक है। लेकिन अब धीरे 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 वो प्राइवेटाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, जो है ट्रेंड जो है वर्ल्ड वाइड जो ट्रेंड है वो प्राइवेटाइजेशन की तरफ ही जा रहा है, जो गवर्नमेंट का कंट्रोल धीरे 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 सारी इंडस्ट्रीज़ पे से लूज़ हो रहा है, ठीक है। Because this makes sense, government is not meant to hold any business, government का काम नहीं है बिजनेस चलाना, जो है गवर्नमेंट का काम सिर्फ फैसिलिटेट करने का है, रेगुलेट करने का है, लेकिन बिजनेस ऑपरेट करने का काम गवर्नमेंट्स का नहीं होता है, ठीक है। तो ये रियलाइजेशन बहुत लेट आई है, लेकिन चलो जब भी, भी आई तो ठीक है। तो अब क्या हुआ है कि 127 जो कंट्री जो इंडस्ट्रीज़ जो थी उससे बढ़ाकर अब 2000 इंडस्ट्रीज़ को डीरेगुलेट कर दिया गया है और अब उसमें प्राइवेट कंपनीज़ को ऑपरेट करने के लिए उन्होंने अलाउ कर दिया, ठीक है। क्यूबा ने इकोनॉमिक रिफॉर्म्स और क्या किए हैं, उन्होंने कहा है कि हम बहुत सारी जो हमारी अभी कंट्रोल थी, जो स्टेट का कंट्रोल था जिन इंडस्ट्रीज़ के ऊपर, उसको हम प्राइवेटाइज करने के लिए तैयार हैं और जो है धीरे धीरे जो है हम प्राइवेट सेक्टर को इन्वॉल्व करके अपनी इकोनॉमी को रिवाइव करेंगे, ठीक है। तो ये क्यों किया है, अब वो जो ये चेंजेस क्यों लेके आए हैं, क्योंकि कोरोना वायरस का पेंडेमिक जो आया तो उससे उनको बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक नुकसान हुआ। फिर यूएस ने सैंक्शंस लगा रखे थे, जो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप थे उन्होंने उनके ऊपर सैंक्शंस लगा दिए थे because of communism and all that. उनके रिलेशंस अच्छे नहीं थे शुरू से, आपको पता है क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के टाइम से ही वो जो है उनके रिलेशंस अच्छे नहीं रहे हैं। पहली बात तो वो कम्युनिस्ट कंट्री है, तो यूएस जो है वो कभी भी किसी भी कम्युनिस्ट कंट्री के साथ उसके रिलेशन अच्छे नहीं हो सकते, ठीक है। तो अभी क्या हुआ कि कंट्री की इकोनॉमी जो है वो ऑलमोस्ट 11% श्रिंक हो गई दो हज़ार बीस में। इवन जो बेसिक गुड्स होते हैं, जो डेली नीड्स के गुड्स होते हैं, उसकी भी जो है शॉर्टेजेस होने लग गई। और आपको पता ही है कि जो गवर्नमेंट्स होती हैं वो कभी भी एफिशिएंटली जो है बिजनेस को नहीं चला सकती, तो जो है बेसिक गुड्स जो है वो भी प्रोवाइड नहीं करा पाई जो क्यूबन गवर्नमेंट है। ऑफकोर्स it जो क्यूबा है वहाँ का हेल्थ और एजुकेशन जो है वो एक मॉडल है हमारे लिए, वर्ल्ड वाइड एक मॉडल है, वहाँ की जो गवर्नमेंट्स ने बहुत अच्छा चलाया है। लेकिन धीरे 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 जो है एफिशिएंसी कम ही होती रहती है गवर्नमेंट्स में।
तो अब जो है इकोनॉमी जो है जब वो सफ़र करने लगी तो इनको लग रहा है कि नहीं, अब हमको प्राइवेटाइजेशन को की तरफ ही मूव करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब उन्होंने तीन जो है खासकर जो जो स्ट्रेटेजिक एरियाज़ हैं उनको छोड़कर सारी इंडस्ट्रीज़ को ऑलमोस्ट जो है प्राइवेटाइज करना अलाउ करने का प्लान बनाया, ठीक है। तो वो मीडिया, डिफेंस और हेल्थ, ये तीन सेक्शंस को छोड़ के जो स्ट्रेटेजिक एरियाज़ हैं इनको छोड़ के वो धीरे धीरे जो है वो अपना कंट्रोल छोड़ने को तैयार हो गए हैं, ठीक है। और रिफॉर्म क्या लेके आए हैं वो, डीवैल्यूएशन किया उन्होंने अपनी करेंसी की, फिर डीरेगुलेशन किया स्टेट के बिजनेसेस को और फॉरेन इन्वेस्टमेंट को इनवाइट किया, ठीक है। पहले तो उल्टा होता था कि स्टेट बिजनेस जो है वो जो स्टेट को है जो वही सारा जो मतलब गवर्नमेंट जो थी क्यूबा की वही सारा बिजनेस देखती होती थी और फॉरेन इन्वेस्टमेंट को वो आने नहीं देते थे, ठीक है। अब वो चाहते हैं कि एक्सपोर्ट्स इंक्रीज़ हो, फिर डिपेंडेंस ऑन इंपोर्ट्स जो है वो कम हो और डोमेस्टिक डिमांड भी वो इंक्रीज़ करवाना चाहते हैं, इसीलिए वो प्राइवेटाइजेशन को अपनी कंट्री में अलाउ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये एक तरह से लास्ट बेस्शन ऑफ कम्युनिज्म था एक तरह से, और ये भी अब जो है क्यूबा भी जो है वो अब धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। इसके बाद probably I am just saying it's not true but hopefully next जो इसका के बाद जो नंबर है वो वेनेजुएला का है, और धीरे धीरे शायद वेनेजुएला भी जो है वो इसी रूट को फॉलो करेगा और प्राइवेटाइजेशन को अलाउ करेगा, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं जो कि है ड्रोन रूल्स। तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने मतलब डीजीसीए ने अलाउ किया है बीसीसीआई को कि आप ड्रोन्स का यूज़ कर सकते हो फॉर जो है फिल्मिंग ऑफ एक तरह से इंडिया इंडिया में जो क्रिकेट सीज़न है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में जितने क्रिकेट मैचेस होने हैं उसके लिए आप ड्रोन्स को ऑपरेट कर सकते हो, ठीक है। अब ड्रोन होता क्या है? अनमैंड एयरक्राफ्ट, इसको हम जो है लेमैन वर्ड्स में ड्रोन कहते हैं, ठीक है। आपको पता ही है ड्रोन तो क्या होता है। अब ड्रोन की भी कैटेगरी स्पेसिफाई की हुई है इंडिया में, ठीक है। नैनो कैटेगरी का ड्रोन कौन सा होता है? जिसका वेट 250 ग्राम से कम होता है, ठीक है। फिर माइक्रो, स्मॉल, मीडियम, लार्ज ऐसे अलग अलग वेट के हिसाब से इसकी कैटेगरीज डिफाइन की हुई है। अब ये ड्राफ्ट अनमैंड एयरक्राफ्ट सिस्टम जो रूल्स बने हुए हैं ड्रोन के ऑपरेट करने के लिए, ड्राफ्ट अभी ये ड्राफ्ट में ही है, इसको अभी पास नहीं हुए हैं, ये ये रूल्स जो है अभी भी बन रहे हैं। शायद प्रोबेबली वी आर एंटिसिपेटिंग कि मार्च 2021 तक ये रूल्स जो है ये जो है ये प्रॉपरली बनकर नोटिफाई हो जाएंगे। बट ये ड्राफ्ट अभी कुछ टाइम पहले इन्होंने रिलीज़ किया था गवर्नमेंट ने। तो ये ड्राफ्ट क्या कहता है? ये ड्राफ्ट जो है प्रोडक्शन तक को भी रेगुलेट करने की बात करता है ड्रोन्स के, प्रोडक्शन, इंपोर्ट, ट्रेड, ओनरशिप और establishment of drone ports. Airports होते हैं जो ड्रोन्स के लिए। अब आपको पता है ना ड्रोन्स कौन कौन से होते हैं? रिमोटली पायलटेड एयरक्राफ्ट, मतलब मैं घर के नीचे खड़ा होके रिमोट से उस ड्रोन को उड़ा रहा हूँ। फिर ऑटोनॉमस एयरक्राफ्ट, मतलब जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का थ्रू चलते हैं, आपको पता ही है। फिर मॉडल एयरक्राफ्ट, अब ये मॉडल एयरक्राफ्ट वाला कौन सा होता है? आपने देखा है ना बहुत बड़े बड़े, मतलब एक बिल्कुल एयरप्लेन की की तरह एक ड्रोन होता है, जो कि ऐसा छोटा सा एक एयर एरोप्लेन टाइप ड्रोन होता है और वो आपने देखा होगा कि बहुत सारी फॉरेन कंट्रीज़ में भी यूज़ होता है, उसको वो एक तरह से एयरक्राफ्ट की तरह ही जाता है उड़ता हुआ और बहुत बड़ा भी होता है कई बार, और वो जैसे अमेज़ॉन वगैरह डिलीवर करते हैं उस उसके थ्रू घर पे प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो ये तीन तरह के ड्रोन होते हैं, ठीक है। तो उसके लिए पोर्ट्स की भी ज़रूरत पड़ती है कि ड्रोन पोर्ट्स मतलब कहाँ पर वो लैंड करेगा वो वाला छोटा सा ड्रोन, या थोड़ा बड़ा भी हो सकता है मॉडल एयरक्राफ्ट वाला तो, ठीक है। और उसको ऑपरेट कैसे करना है, ये सारे रूल्स, इसके लिए रूल्स बनाने की बात की जा रही है, ठीक है। नैनो कैटेगरी जो ये छोटे 250 ग्राम से के जो ड्रोन्स हैं, इसको तो रजिस्टर नहीं कराना पड़ेगा, लेकिन बाकी जो भी ड्रोन्स बचे हैं उन सबको रजिस्टर कराने की भी बात की जा रही है। उन सब के लिए यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जनरेट किया जाएगा। जैसे आपको समझ लो कि आपके व्हीकल्स के लिए होता है ना, आपका जो है गाड़ी का नंबर होता है, वैसे ही नंबर जनरेट करने की बात भी की जा रही है, ठीक है। इसमें एक ऑथोराइज्ड मैन्युफैक्चर या फिर जो इंपोर्ट कर रहा है ड्रोन्स को, वो सिर्फ किसी इंडियन इंडिविजुअल को या फिर जो एंटिटी जो डीजीसीए ने अप्रूव की है उसी को ही वो जो है ड्रोन्स बेच सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि किसी मतलब बिना लाइसेंस के या बिना अप्रूवल के कोई ड्रोन्स जो है वो नहीं खरीद सकता, ठीक है। तो कोई भी जैसे समझ लो कोई कंपनी जो है अगर उसको ड्रोन्स खरीद के अपने बिजनेस स्टार्ट करना है, जैसे फूड डिलीवरी ऐप्स लगा लो आप, ठीक है, तो उनको अगर ड्रोन्स के साथ अपने फूड को डिलीवर करना है अपने कस्टमर्स को, तो उनको उसका अप्रूवल लेना पड़ेगा डीजीसीए से, ठीक है। और इंडिविजुअल को भी जो है एक तरह से परमिशन लेके जो है वो इंपोर्ट करना पड़ेगा ड्रोन्स का, या फिर मैन्युफैक्चर मैन्युफैक्चर्ड जो ड्रोन है उसको खरीदना पड़ेगा। फिर कहा जा रहा है कि थर्ड पार्टी इंश्योरेंस पॉलिसी के बिना जो है वो ड्रोन्स उड़ाने की इजाज़त नहीं होगी, क्योंकि क्या होता है कि अगर समझ लो कि आपके ड्रोन से किसी कुछ नुकसान हो गया, कोई एक तरह से मिसहैपनिंग हो गई, कोई एक्सीडेंट हो गया, तो उसके लिए इंश्योरेंस जो है वो पॉलिसी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वो इंश्योरेंस पॉलिसी का भी इसमें प्रोविजन डाला गया है। फिर कहा है commercial drone operations. Commercial drone operations कौन से होंगे? वही जो मैं आपको बात कर रहा हूँ, जैसे समझ लो कि जो फूड डिलीवरी ऐप्स हैं अगर उनको ऑपरेट करना है तो उसके लिए भी एक तरह से एक तरह से जो है ये रेगुलेशंस बनाई गई हैं कि बिलो 50 फीट उनको फ्लाई करना है, और माइक्रो कैटेगरी का ड्रोन है अगर तो उसको 200 फीट से नीचे उड़ाना है, और अगर नैनो कैटेगरी का ड्रोन है तो उसको 50 फीट से नीचे उड़ाना है, ठीक है। फिर इन जो है उन्होंने कहा है कि जो कमर्शियल ड्रोन ऑपरेशंस के लिए जो ड्रोन्स यूज़ होंगे वो सब्सटैंशियली, सब्सटैंशियली मतलब नॉट हंड्रेड परसेंट बट हाँ मेजॉरिटी जो है वो इंडियन ओन्ड या फिर कंट्रोल्ड बाय इंडियन नेशनल्स ही होने चाहिए, ठीक है। तो समझ लो कि जोमेटो अगर कोई या स्विगी जो भी आप फूड डिलीवरी ऐप्स का एग्जांपल ले रहा हूँ तो इसलिए आपको मैं उन्हीं कंपनीज का नाम लेके बता रहा हूँ। तो अगर ये कमर्शियल यूज़ कर रहे हैं ड्रोन्स का, तो जो इन्होंने ड्रोन्स जो ये यूज़ करेंगे वो इंडियन नेशनल की कंपनी का बना का ड्रोन होना चाहिए या फिर कोई सब्सटैंशियली ओन्ड इंडियन का ये ड्रोन की कंपनी का ये ड्रोन होना चाहिए, ठीक है। तो मतलब फॉरेन मेड जो ड्रोन्स हैं उसको यूज़ नहीं कर सकते।
400 फीट जो है उससे ऊपर किसी भी कैटेगरी का ड्रोन जो है वो कभी ऊपर नहीं उड़ सकता, ठीक है। नो फ्लाई जोन्स का भी इसमें बात की गई है कि कहाँ पर ड्रोन को नहीं उड़ाना है, जैसे समझ लो एयरपोर्ट्स के पास, इंटरनेशनल बॉर्डर्स के पास, विजय चौक जो है दिल्ली में वहाँ पर, स्टेट सेक्रेटरीट कॉम्प्लेक्स, ये सब एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको मैं, ठीक है। ये, इस, ये बहुत ब्रॉड कैटेगरी होगी नो फ्लाई जोन्स की, ये आपको सिर्फ एग्जाम्पल्स में डाला है, ठीक है। और इसके अंदर क्या प्रोविज़न है कि जो है अगर आपको एयर स्पेस में अगर permission to fly in controlled air space जो है, मतलब एयर स्पेस में इसको अगर आपको फ्लाई करना है तो आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, एयर डिफेंस क्लियरेंस लेनी पड़ेगी या फ्लाइट इंफॉर्मेशन सेंटर जो है उनसे परमिशन लेनी पड़ेगी अगर आपको एयर स्पेस में ड्रोन को उड़ाना है, ठीक है। एयर स्पेस कौन सी होती है? जो नो फ्लाई जोन्स हैं उसके अलावा जो अगर जो, जो दूसरे जोन्स होंगे जहाँ पर कंट्रोल्ड एयर स्पेस, मतलब कि जहाँ पर गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही है उस एयर स्पेस को, अगर उसको उसमें आपको ड्रोन को उड़ाना है तो आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये आज के हमारे टॉपिक्स थे। We'll meet next time with new topics. Until then, goodbye and take care.